हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने favourite YouTube channel SK education में। One nation one ration card योजना क्या है, क्या इसका महत्व है, कब ये शुरू हुई, कैसे इसमें अप्लाई करें, इसकी कंप्लीट जानकारी आज आपको इस वीडियो के माध्यम से प्राप्त होगी। इसलिए वीडियो को आपको पूरा देखना है, कहीं कोई पॉइंट स्किप ना करें ताकि आपका कोई भी महत्वपूर्ण जो पॉइंट्स है वो ना छूटे। तो फ्रेंड्स चलिए आज का वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। कोरोना संकट के बीच वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने गुरुवार को बताया कि देश भर में one nation one ration card योजना को लागू किया जाएगा। यह योजना सार्वजनिक वितरण से जुड़ी तिरासी फीसदी आबादी को कवर करेगी। वहीं तेईस राज्यों में मौजूद 67 करोड़ मतलब सड़सठ करोड़ राशन कार्ड धारक अगस्त 2020 तक नेशनल पोर्टेबिलिटी के तहत आ जाएंगे। हालांकि मार्च 2021 से पहले 100 फीसदी नेशनल पोर्टेबिलिटी हासिल भी कर ली जाएगी। यहाँ पे हम आपको बता दें कि पहले one nation one ration card योजना को 1 जून 2020 से देश भर में लागू करने की बात कही जा रही थी। फ्रेंड्स, इस योजना का महत्व क्या है वो बताते हैं हम आपको कि इस योजना के माध्यम से देश के सभी नागरिकों को एक कार्ड से पूरे देश में कहीं भी राशन उपलब्ध हो सकेगा तथा राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2013 के तहत सभी लोगों को अनाज की उपलब्धता सुनिश्चित हो सकेगी। इस योजना से गरीब, मजदूर और ऐसे लोग लाभान्वित होंगे जो जीविका, रोजगार या अन्य किसी कारण से एक राज्य से दूसरे राज्य में प्रवास करते हैं या एक राज्य से दूसरे राज्य में जाते हैं। तो friends, one nation one ration card योजना क्या है, इसके बारे में समझिए। दरअसल यह योजना मोबाइल नंबर पोर्टेबिलिटी एमएनपी की तरह ही है, जिसमें आप अपने मोबाइल नंबर को बदले बिना देश में कहीं भी नंबर से बात करते हैं। इसी तरह राशन कार्ड पोर्टेबिलिटी में आप राशन कार्ड नहीं बदलेगा। अगर आसान भाषा में समझें तो एक राज्य से दूसरे राज्य में जाने पर आप अपने राशन कार्ड का इस्तेमाल कर सकते हैं। वहां से आप किसी भी सरकारी राशन खरीद की दुकान से अपना जो राशन है वो ले सकते हैं। इस बात को आप एक बार उदाहरण से समझिए। मान लीजिए कोई भी व्यक्ति है राम, जो उत्तर प्रदेश का निवासी है और उसका राशन कार्ड भी उत्तर प्रदेश का है।
वह इस राशन कार्ड के जरिए बिहार या दिल्ली में उचित मूल्य पर सरकारी राशन खरीद सकेगा। सरकार का कहना है कि इससे भ्रष्टाचार और फर्जी राशन कार्ड में कमी आएगी, मतलब कि किसी भी तरह की सीमा या नियमों का बंधन नहीं होगा। वह देश के किसी भी राज्य में राशन खरीद सकता है। अहम बात यह है कि इसके लिए किसी नए राशन कार्ड की ज़रूरत ही नहीं होगी। मतलब ये है कि आपका जो पुराना राशन कार्ड है वो ही मान्य होगा। अगर इस तरह की कोई अफवाहें आ रही हैं तो वो बेकार हैं, उन पे आप ध्यान मत दीजिए। फ्रेंड्स, इस योजना की जो शुरुआत है वो पिछले साल मतलब साल 2019 में हुई थी और अब जानिए कि किन किन राज्यों में लागू है। साल 2019 में चार राज्यों महाराष्ट्र, गुजरात, तेलंगाना और आंध्र प्रदेश के साथ इस योजना का परीक्षण शुरू किया गया था। इसके बाद 1 जनवरी 2020 से इसका दायरा आठ और राज्यों जैसे कि केरल, कर्नाटक, हरियाणा, राजस्थान, गोवा, मध्य प्रदेश, झारखंड और त्रिपुरा तक बढ़ा दिया गया था। मतलब इस समय देश के कुल 12 राज्यों में यह योजना चल रही है। शुरुआत में तो तय किया गया था कि यह यह योजना 1 जून 2020 से पूरे देश में लागू किया जाएगा, लेकिन शायद ऐसा नहीं हो पा रहा है। इस ओर भी आपको ध्यान देना है। उत्तर प्रदेश और बिहार में 1 जून से यह योजना है वो लागू की जाएगी। उपभोक्ताओं के हिसाब से देश के सबसे बड़े राज्य उत्तर प्रदेश और बिहार में 1 जून 2020 से इस योजना को लागू करने की तैयारी है। हमें उम्मीद है कि वहाँ यह योजना शुरू हो पाएगी। इसके साथ साथ ही ओडिशा, उत्तर प्रदेश और हिमाचल प्रदेश में भी यह योजना शुरू करने की सरकार तैयारी कर रही है। जैसा कि आप अच्छी तरह से जानते हैं कि इस योजना के तहत आप पूरे देश में किसी भी राज्य से अपना सामान है वो ले सकेंगे। इस योजना के लागू होने के बाद लाभार्थी देश के किसी भी हिस्से में, चाहे आप किसी भी हिस्से में में वो दुकान हो राशन डीलर की, आप वहां से अपना राशन है वो प्राप्त कर रहे हैं और उन्हें न तो पुराना राशन कार्ड है वो सरेंडर करना होगा और न ही नई जगह पर राशन कार्ड बनवाना पड़ेगा। आप सिर्फ अपना पुराना राशन कार्ड दिखाइए और अपना राशन है वो ले लीजिए। इसके लिए उस दुकान पर electronic point sale EPOS machine होना जरूरी है। सरकार की one nation one ration card योजना शुरुआत में जिन 12 राज्यों में शुरू हुई थी, वहाँ पर ईपीओएस डिवाइस पर बायोमेट्रिक आधार के ऑथेंटिकेशन के बाद ही इसका लाभ मिल पाएगा। शुरुआत में यह सिर्फ उन दुकानों से ही राशन लेने की सुविधा मिलेगी जिन लोगों के पास ईपीओएस मशीन या डिवाइस की सुविधा है। अब जानिए कि एक देश एक राशन कार्ड 2020 जो योजना है उसमें आवेदन कैसे करें। फ्रेंड, यहाँ योजना बताने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पे हम गवर्नमेंट स्कीम्स जितनी भी आते हैं उनकी भी आपको जानकारी देते रहते हैं। इसके लिए हमने एक प्लेलिस्ट भी बना रखी है गवर्नमेंट स्कीम्स के नाम से, आप वहाँ से भी प्लेलिस्ट के अंदर जाकर के भी अपनी जानकारी जुटा सकते हैं। फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आ रहा है तो अभी से लाइक का बटन ज़रूर दबाएं और हाँ, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए ताकि हर कोई लोग इसका फ़ायदा उठा सके। अब जानिए कि इस योजना में आवेदन कैसे करें। देखिए, देश के किसी भी राशन कार्ड धारक को एक देश एक राशन कार्ड योजना के अंतर्गत किसी भी तरह का ऑनलाइन या ऑफलाइन आवेदन करने की आवश्यकता नहीं है। जी हाँ फ्रेंड्स, आपने सही सुना है। सभी राज्य और केंद्र सरकार स्वयं उपलब्ध आंकड़ों के अनुसार लाभार्थियों के राशन कार्ड फोन पर आधार कार्ड से स्थापित कर लिंक करेगी और इसके बाद integrated management public distribution system के अंतर्गत आंकड़ों को है उपलब्ध कराएगी, जिससे पात्र सभी नागरिक देश के किसी भी कोने से उचित मूल्य की दुकान से अपना राशन ले सके। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये थी एक कंप्लीट जानकारी about this scheme. I hope friends ये वीडियो आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। फिर भी अगर कोई डाउट रह जाता है तो आप कमेंट करके ज़रूर बताएं। ठीक है friends, thank you very much, have a nice day.